कोई भी अध्यक्स गांधी परिवार को गुडबाय कह नहीं कहेगा, चुनाव से पहले बोले सशी धरूर कांग्रेश अध्यक्स पद के चुनाव को लेकर उमिद्वारों में नामांकन पत्रों की जाच हो गई है, इसके साथ ही उमिद्वारों का नामांकन कैंसिल हो गया है, जिसके बाद अब इस पद पर मलिकार जुन खड़के और सशी धरूर के बीच मुकाबलत देखा जा रहा ह वहीं तीसरे परत्यासी जारखंड के पूर कैबिनेट मंतरी केंतिर पार्थी इस देश से बाहर हो गए हैं, इस बीच चुनाव से पहले कांग्रेश सांसद सशी धरूर ने कहा कि कोई भी अध्यक्स गांधी परिवार को गुडबाए नहीं कहेगा, न्यूज एजेंसियों के मताबिक पार्टी अध्यक्स के चुनाव के बात गांधी परिवार की भूमिका के बारे में पूछे जाने पर सशी धरूर ने कहा, गांधी परिवार कांग्रेश का ट्यान एक एग एक लिए कोई अध्यक्स इतना मुर्ख नहीं है, वे हमारे लिए बहुत बड़ी संपत इसके लावनोंने ट्विट कर अपने और खड़के के चुनाव लड़ने की भी बात कही उन्होंने लिखा यह जानकर परसंता हुई कि जांच के बाद मलीकारजुन खड़के और मेरे बीच अध्यक्सपद के लिए मैत्री फून पर तयोगिता होगी कांग्रेश और हमारे जन्तरिक परकिरिया से लाव मिलेगा 20 फूम में से 4 फूम में मिली गड़बडी बता दें कि कांग्रेशी अध्यक्स के चुनाव पर भारी मधूसून दन मिस्त्री ने प्रेस कॉनफेंस में बताया कि उमीद्वारों के फूम की जाच की जा चुकी है इसमें 20 फूम में से 4 फूम में हरस्ताक्सर में बिंता पाई गई जिसकी वज़े से उन्हें कैंसिल कर दिया गया है अब इस सुनाव में मली का अरजुन खड़के और सशी थरूर आमने सामने होंगे जारखंड के परत्यासी के अंतिरपाथी का फूम रिजेक्ट हो गया है दरसल खड़के और से अधिक फॉम दाखिल किये थे पहले दिन ही परत्सतावकों में पिछडे थरूर ये भी बताते चले कि खड़के के नामाँकर में तीस कांग्रेसी लीडर्स परस्तावक बने जबकि थरूर की और से सिर्फ नो परस्तावक बने थे खड़के ने परस्तावकों में जी 23 के नेता भी सामिल है सरल सब्दों में समझे तो प्रैक्टिस मैच में भी खड़के ने थरूर को पीछे कर दिया है रही सही कसर खड़के के परस्तावकों के बड़े चैरे ने पूरी कर दी 2000 में जितेंदर परसाद ने सोनिया गांदी को चुनोती दी थी और उन्हें हरा भी दिया था 22 साल से इस पद के लिए कोई मुकाबला नहीं हुआ राउल 2017 में सर्व समती से चुने गए थे अधेक्स पद के लिए और 2017 से 2019 में सोनिया गांदी ने एक ब्रेक लिया था और सोनिया गांदी सबसे लंबे समय तक पार्टी अधेक्स बनने का रिकोर्ड कायम है 2019 के लोग से बात सुनाओं में कांगरिस की हार के बाद राउल गांदी ने पार्टी अधेक्स से इस्तेवाइब